नगर पारिका शतामती बहसाओ के आउचित्य पर पारिका स्कूलों में शुरू की गई निशुलक प्रवेशवाली नरसरी और सेमी इंगलिश कक्षाओ नए मुख्यादीकारी अतुलपन के आते ही डिम्बा बंध होने की कगार पर पहुँच गई है पारिका प्रशाषण की उदासीन था, इस कदर है कि उसने दिग्रश शताब्धी मौसओ के आउचित्य पर पारिका के पास लगाया गया पालिका स्कूलों का फ्लेक्स उतार फेका है और इसकी जगह पर लाडली पहन योजना का फ्लेक्स चस्पा कर दिया है कहने का तातपर यह यह है कि दिग्रश शहर के गरीब परिवारों के लिए शुरू किये गए निशुलक नरसरी प्रवेशवाली स्कूलों की महत्व कांग्शी योजना को डिब्बा बंद करने की पूरी योजना हो चुकी है शहर के आम नागरीकों को इस बात से आपती नहीं कि पालिका ने स्कूलों के फ्लेक्स उतार फेक दिये है बलकि आपती इस बात से है कि नवागमित मुख्यादिकारी अतुल पंत पालिका स्कूलों के नरसरी और सेमी इंगलिश कक्षाओ को शुरू करने के लिए कोई ठोस उठाने से कत्रा क्यों रहे है जबकि शहर भर के आम लोग इन स्कूलों की और आस लगाए बैठे है कई समेदन शिल नागरीकों ने आर्थिक योगदान दे कर अपना सामाजिक दाई तो भी निभाया है लेकिन पालिका प्रशासन न तो इन स्कूलों के लिए शिक्षक वर पूची नजर आ रही है आम लोगों में चर्चा ये भी है कि पालिका स्कूलों का फ्लेक्स उतार कर पालिका प्रशासन ने चुनावी चॉकलेट के नाम से परचलित हो रही राज्य सरकार की लाडली बहन योजना का फ्लेक्स लगा कर दिग्रश शहर के आम नागरीकों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है अब नगर पालिका में पालिका प्रशासन लाडली बहन योजना के आउनलाइन आवेदन की सुविधा परदान करेगा लोग भी इस पंदरा सो रूपे परती महिना वाली योजना के लाप के चक्कर में पालिका के चक्कर काटेंगे पुलों का भविष्य अंदकार में डूप जाएगा शिक्षा शेत्र के साथ हो रहा खिलवार किसी दुषकर्म से कम नहीं और हकीकत ये भी है कि दुर्जनों के दुषकर्मों के पीछे सज्जनों की मौन सम्मती खड़ी रहती है जहां सज्जन निश्क्रिये होगे वहां दुर्जन अवश्य सक्रिये होगे और जहां तक दिग्रस नगर पालिका के शिक्षा शेत्र की बागड़ और सम्हालने वाले परशास किये तथा राजनितिक दुर्जनों की बात है तो ये बात मान लेना अनुचित नहीं कि इस शेत्र का पतन अब अपने आखरी इन बी सियन न्यूज के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट